चाहूँगा मैं तुझे साँझ सवेरे, फिर भी अब नाम को तेरे आवाज़ मैं न दूंगा, आवाज़ मैं न दूंगा। फिल्म दोस्ती थी जिसने बॉलीवुड के पटल पर एक अमिट छाप छोड़ी हुई है। लेकिन Bihar की राजनीति में भी दोस्ती दुश्मनी यानी कि पक्ष विपक्ष गठबंधन का दौर जो है लगातार चलता रहता है और Bihar की राजनीति के बारे में बहुत सारी तरह की जो है चीज़ें स्थापित हो चुकी है। ऐसे में चिराग पासवान जी कल आपको बता दें कि हाजीपुर निकले थे, आशीर्वाद यात्रा की उन्होंने शुरुआत की है। आशीर्वाद जिस आशीर्वाद यात्रा की शुरुआत जिस मायनों के साथ शुरू किया गया था उसमें चिराग पासवान जी कहीं ना कहीं सफल होते हुए दिख रहे हैं। हाजीपुर Bharat Live की टीम भी पहुंची हुई थी। Bharat Live की टीम लगातार एक्सक्लूसिव फुटेज दिखा रही थी आपको कि किस प्रकार से हाजीपुर की जनता क्या कह रही है, चिराग पासवान के समर्थक क्या कह रहे हैं और चिराग पासवान क्या कह रहे हैं। ये तमाम चीज़ें Bharat Live की टीम ने दिखाई। लेकिन आपको बता दें एक बड़ी खबर है कि चिराग पासवान जी में और तेजस्वी यादव में कहीं ना कहीं खिचड़ी पकनी शुरू हो गई है। Bihar के राजनीति को लेकर के दोनों युवा हैं, नई पीढ़ी है, नई पौध हैं राजनीति के और तमाम लोग भी चाहते हैं कि ये दोनों युवा जो हैं एक साथ आ जाए। जब हाजीपुर के पासवान चौक पर Bharat Live की टीम थी तो वहाँ के लोगों ने सीधे तौर पे खुल करके कहा था, चिराग पासवान के समर्थक थे, रामविलास पासवान के समर्थक थे, उन्होंने सीधे तौर पे कहा था कि Bihar के बेहतरी के लिए तेजस्वी यादव और चिराग पासवान दोनों को एक साथ आ जाना चाहिए, हाथ में हाथ मिला करके काम करना चाहिए, जिससे कि Bihar इतिहास के पन्नों पर एक अमिट छाप छोड़ सके। ये बात हाजीपुर की जनता तो कह ही रही थी, चिराग पासवान के समर्थक तो कह ही रहे थे, लेकिन कल राजद का भी आपको बता दें कि 25वां स्थापना दिवस था। ऐसे में तेजस्वी यादव जी से जब चिराग के मसले पर बातचीत की गई तो उन्होंने भी बहुत कुछ कहा है। लेकिन इससे पहले बता दें कि राजद में बड़े जोर शोर के साथ, धूमधाम के साथ रामविलास पासवान जी की भी जयंती मनाई गई है। राजद में जयंती मनाई गई है और इसको लेकर के पहले भी चिराग पासवान गुट के जो नेता हैं यानी कि लोजपा के नेता, वे खुशी जाहिर कर चुके थे कि जो जमात के नेता हैं रामविलास पासवान, तो ऐसे में अगर राजद उनकी जयंती मनाती है तो ये हम लोगों के लिए सौभाग्य की बात है। ये बात लोजपा के नेता पहले भी कह चुके थे। लेकिन तेजस्वी यादव जी से जब चिराग पासवान के साथ आने पर सवाल किया गया तो जो तेजस्वी यादव जी ने जो बात कही वो बेहद महत्वपूर्ण है। आपको बता दें कि तेजस्वी यादव जी ने कहा कि रामविलास पासवान जी जमात के नेता थे और Bihar में दलित राजनीति के एक बड़े चेहरा रहे हैं, उनसे हमारे हमारे जो है पारिवारिक संबंध रहे हैं। तो ऐसे में चिराग जो रामविलास पासवान जी जिस तरह का राजनीति करते थे, जिस समाज के लिए राजनीति करते थे, उसमें हमेशा हमारी आस्था रही है। तो ऐसे में कुछ समय को अगर साथ छोड़ दें तो लालू प्रसाद यादव जी और रामविलास पासवान जी की राजनीति भी साथ साथ ही चली है। तो ऐसे में अगर ये बात चिराग को डिसाइड करना है, जी हाँ, तेजस्वी यादव जी ने सीधे तौर पे कहा है कि ये बात चिराग को इस बात पे डिसीजन लेना है, फाइनल मुहर लगानी है कि उन्हें अपने पिता की जो अमानत है, विरासत है, वे।
कहाँ ले जा कर के वे महफूज जो है महसूस करेंगे, यानी कि अपने पिता के विरासत को वे कहाँ ले जा कर के बचा पाएंगे। सीधे तौर पर बात है। इसके साथ ही उन्होंने इशारे इशारों में कह दिया कि लोजपा में जो बड़ी टूट हुई है इसके पीछे जग जाहिर है कि भाजपा और नीतीश कुमार की सरकार रही है। तो ऐसे में तेजस्वी यादव ने बहुत तरह की बातें कह दी कि अगर भाजपा और नीतीश कुमार जी जदयू मिल करके लोजपा को तोड़ सकती है तो वहाँ रामविलास पासवान जी की विरासत कैसे महफूज रहेगी। तो सीधे सीधे इशारों में तेजस्वी यादव जी ने बड़ी बात कही है कि अगर रामविलास पासवान जी के विरासत को महफूज करना है और वो चाहते हैं कि महफूज रखे चिराग पासवान जी, तो तेजस्वी यादव जी राजद उनके लिए एक बड़ा विकल्प है, राजद के साथ आकर के भी वे काम कर सकते हैं। तो सीधे तौर पर समझिए कि एक और जनता, पासवान चौक की जनता जो है ये डिमांड कर रही थी कि तेजस्वी यादव जी और चिराग पासवान जी साथ आ जाए। वहीं तेजस्वी यादव जी भी बड़ी बात कह रहे हैं कि जहां रामविलास पासवान जी की विरासत को बचा सके चिराग पासवान जी, उधर का ही रुख उन्हें करना चाहिए। तो जुड़े रहें Bharat Live के साथ, जो भी अपडेट होगा इस खिचड़ी के बारे में, खिचड़ी पकता है तो कितना स्वादिष्ट होता है, ये तमाम चीज़ें Bharat Live की टीम आप तक पहुंचाएगी। इसके लिए ज़रूरत है कि Bharat Live की खबरों को यूँ ही देखते रहें, शेयर करते रहें और हमारा मनोबल बढ़ाते रहें। बहुत बहुत धन्यवाद।
अगर ये वीडियो पसंद आई और वह Bihar के राजनीति और बिहारियत से सरोकार रखेनी तो सब्सक्राइब बटन दबा के चैनल के सब्सक्राइब कर ली। ओजे एगो घंटी बा, ओकरा बटन दबा देला से कुल सटीक और मारक खबर रुआ मुफ्त में मिल जाई। अगर रुआ पत्रकारिता के हमनी के नया प्रयोग में सहयोग कर चाहतानी तो ज्वाइन बटन दबा दी। पेटीएम नंबर नोट कर ली nine three eight six eight one six seven double zero. धन्यवाद।